Yojana in Hindi YouTube channel पर आपका स्वागत है। केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार ने pension लाभार्थियों को नए साल का तोहफा दे दिया है। कैबिनेट की हुई बैठक में pension बढ़ोतरी को मंजूरी मिल गई है और यह pension किन लोगों को बढ़ाकर दिया जाएगा और कितने लोगों को दिया जाएगा, हम आपको इस वीडियो में संपूर्ण जानकारी देंगे। केंद्र सरकार की ओर से एक बार फिर से pension लाभार्थियों के लिए नए साल पर बड़ी खुशखबरी जारी कर दी है। आने वाले नए साल में pension भोगियों को कई बड़े तोहफे दिए जाएंगे और कुछ pension लाभार्थियों को झटका भी लगने वाला है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि कैबिनेट की बैठक में pension बढ़ोतरी को मंजूरी मिल गई है। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार one rank one pension के दायरे को विस्तार देते हुए केंद्र सरकार ने सेवानिवृत्त सैन्य कर्मियों और उनके परिवारों को एक बड़ा तोहफा दिया है। इसके तहत 1 जुलाई 2019 से पहले सेवानिवृत्त हुए सभी सैन्य कर्मियों और उनके परिवारों को अब इसमें शामिल किया गया है। इसके साथ ही one rank one pension का लाभ अब 25 लाख से ज़्यादा सेवानिवृत्त सैन्य कर्म कर्मियों और उनके परिवारों को मिलेगा। अब तक इस स्कीम के तहत 20 लाख सेवानिवृत्त सैन्य कर्मियों और उनके परिवारों को लाभ मिलता था। देखिए, यह जो pension आप बढ़ाकर दिया जाएगा वह 25 लाख से ज़्यादा सेवानिवृत्त हुए सैन्य कर्मियों और उनके परिवारों को मिलेगा। पहले 20 लाख सेवानिवृत्त सैन्य कर्मियों को और उनके परिवारों को pension का लाभ मिलता था। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अगुवाई में शुक्रवार को बुलाई गई कैबिनेट की बैठक में सेवानिवृत्त सैन्य कर्मियों को लेकर यह फैसला लिया गया है। इकतीस हज़ार चार सौ पचास करोड़ रुपए खर्च होंगे। कैबिनेट के लिए गए फैसले को जानकारी देते हुए केंद्रीय सूचना प्रसारण मंत्री अनुराग ठाकुर ने बताया है कि one rank one pension scheme में शामिल किए गए नए पेंशनर्स और उनके परिवारों को जुलाई 2019 से जून 2000 तक एरियर दिया जाएगा, जिस पर करीब तेईस हज़ार करोड़ रुपए खर्च होंगे। इसके साथ ही उन्हें महंगाई भत्ता भी दिया जाएगा, जिस पर करीब चौरासी सौ पचास करोड़ रुपए का खर्च होगा। गौरतलब है कि one rank one nation pension scheme की शुरुआत जुलाई 2014 में मोदी सरकार के सत्ता में आने के बाद हुई थी। देखिए, यह जो pension बढ़ाकर दिया जाएगा, इस पर राज्य सरकार का, वो सॉरी, केंद्र सरकार का तेईस हज़ार करोड़ रुपए खर्च होगा। इसके साथ ही जो सैन्यकर्मी रिटायर हैं और उनके परिवार वाले हैं, उन्हें महंगाई भत्ता भी दिया जाएगा और इस पर करीब आठ हज़ार चार सौ पचास करोड़ रुपए खर्च होंगे। One rank one pension scheme की शुरुआत दो हज़ार चौदह एक जुलाई से मोदी सरकार ने की थी, जब मोदी सरकार सत्ता में आई थी। तो दोस्तों, यह थी जानकारी pension बढ़ोतरी को लेकर कि किन लोगों को pension अब बढ़ाकर दिया जाएगा। सैन्य परिवारों के, सैन्य कर्मियों के परिवारों को यह pension बढ़ाकर मिलने वाला है 2023 में। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा।